अब मैं आपको एक एक अकाउंट क्रिएट करने आपको करके बताता हूँ as a seller account, how you can create your seller account while remaining in Pakistan. और जब आप अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट कर लेते हैं तो आपके पास कौन सा डैशबोर्ड अवेलेबल होता है। Again I am repeating, this is for business to business transaction. यानी फॉर एग्जांपल मेरा एक बिजनेस है Pakistan में और मैं दुनिया में कहीं पे भी बैठा हुआ किसी और बिजनेसमैन से बातचीत कर रहा हूँ। यानी मैंने फॉर एग्जांपल मेरा online स्टोर है और फॉर एग्जांपल मैं स्पोर्ट्स में डील कर रहा हूँ, तो अगर मैंने फॉर एग्जांपल फुटबॉल इंपोर्ट करने हैं तो मैं दुनिया में किसी भी बैठे हुए इंपोर्टर से या ऐसे बिजनेस से जो फुटबॉल में डील करता है और एक्सपोर्ट करता है, मैं उससे इस पोर्टल के थ्रू मैं उससे आ, मैं उसे कांटेक्ट कर सकता हूँ। और जो मैं प्रोडक्ट ऑफर कर रहा हूँ उन प्रोडक्ट से रिलेटेड भी दुनिया में कोई भी बायर है या फर्दर सेलर फर्दर रीसेलर है, यानी मुझसे ख़रीद के आगे बेच दे, वो basically B to B business है। तो I will tell you how to create your account as a seller. ये वाला यूआरएल यहाँ से ब्राउज़र में जाके आप टाइप कर दें। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार तरह के आपके पास पैकेजेस अवेलेबल हैं। एक प्रीमियम पैकेज है विच विल कॉस्ट यू, जाहिर सी बात है। फिर स्टैंडर्ड पैकेज है, बेसिक पैकेज है, obviously it will cost you, लेकिन फीचर इसके अंदर डिफरेंट है, यानी प्रायोरिटी रैंकिंग जो है वो आपकी फीचर्स हैं आपके पास, यानी गुड जो क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं वो आप कितने यहाँ पे रैंक कर सकते हैं और आपके पास शोकेस कितने कर सकते हैं प्रोडक्ट एंड सो ऑन। यानी हर पैकेज के डिफरेंट आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। वेरीफाइड आइकॉन आपके पास अवेलेबल हैं, कस्टमाइज वेबसाइट आप क्रिएट कर सकते हैं। हम क्योंकि डेमो कर रहे हैं तो आई विल शो यू के फ्री मेंबर के तौर पर आप कैसे Register कर सकते हैं as a seller. Again as a seller की बात मैं कर रहा हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये स्क्रीन मेरे पास आ जाएगी। वो आपसे पहले ईमेल एड्रेस मांगेगा, वैलिड ईमेल एड्रेस होना चाहिए। आप यहाँ पे ईमेल एड्रेस देंगे, उसके बाद आप यहाँ पे इसको स्वैप करेंगे तो उसके बाद अगर आपका ईमेल एड्रेस सही होगा तो आपके इनबॉक्स के अंदर आपके पास एक ईमेल जनरेट हो जाएगी। आप इनबॉक्स में जाएंगे, इनबॉक्स पे क्लिक करेंगे तो जब इनबॉक्स से यूआरएल पे क्लिक करेंगे आप तो आपके पास इस तरह की शीट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आप यूज़र नेम पासवर्ड देंगे और इसको ये बताएंगे कि जी आप सप्लायर के तौर पर Register करना चाहते हैं या बायर के तौर पर Register करना चाहते हैं या बोथ के तौर पर Register करना चाहते हैं। मैं लेट सपोज बोथ पे क्लिक किया, मैंने कुछ इसको सारा डेटा दे दिया और फ़ोन नंबर दे दिया। जैसे ही मैंने कंफर्म किया तो माय registration will be complete. अब मैं आपको ये दिखाता हूँ कि how I can log in.
वही यूआरएल है जो मैंने पहले लिखा था। जब मैंने उस पर क्लिक किया तो उसने मुझसे यूज़र नेम पासवर्ड पूछा। यूज़र नेम पासवर्ड जब मैं दूंगा तो इस तरह की स्क्रीन मेरे पास आ जाएगी। अब यहाँ पे साइन आउट का बटन यहाँ पे आ रहा होगा। आपने यहाँ फॉर एग्जांपल माई अलीबाबा में जाएं तो you will be able to see different options. ये लॉगिन होने के बाद ही आपके पास डैशबोर्ड आएगा। फॉर एग्जांपल मैसेज सेंटर में मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो इस तरह की चीज़ बेसिकली आपके पास आ जाएगी कि आपके पास ऑर्डर कौन से हैं, होम क्या है, कॉन्टैक्ट्स कौन से हैं, और उसके बाद आपके पास आपकी लिस्ट कौन सी है, सर्विसेज कौन सी हैं, एंड सो ऑन। सो अगर आप अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट कर लेते हैं अलीबाबा पे, this would be your first snippet या फर्स्ट लॉगिन डैशबोर्ड जो कि आप व्यू कर सकते हैं। This is how we can create user name and password on Alibaba and then we can log in. Again keep this thing in mind, ये मैंने सारे का सारा प्रोसेस Pakistan में बैठते हुए किया है। जब आप अली एक्सप्रेस पे जाएंगे तो वो आपको Pakistan की ऑप्शन देगा ही नहीं, मतलब आइदर आपको चाइना से करना पड़ेगा या अमूमन जो डिफरेंट तरीके Pakistan में चल रहे हैं कि श्रीलंका में या किसी और थर्ड कंट्री में कोई आपका जानने वाला बैठा हुआ है, वो आपको यूज़र नेम पासवर्ड क्रिएट करके देता है और वो फिर आप यूज़ करते हुए Pakistan से लॉगिन हो जाते हैं। मतलब ये एक इनडायरेक्ट वे है, लेकिन अगर डायरेक्टली स्पीकिंग अली एक्सप्रेस आपको अलाउ नहीं करता to run B to C shop from a Pakistan.